Hello students, स्वागत है आपका Pie Classes में। आज हम MCQ डिस्कस करने वाले हैं मानव विकास लेसन 4 बुक 1 ह्यूमन डेवलपमेंट। ये चैप्टर हम पढ़ चुके हैं, आप इसको मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। आज हम इसके MCQ आपके सामने डिस्कस करने जा रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। देखो, पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बिंदु वृद्धि को भली प्रकार से परिभाषित नहीं करता? तो इसमें देखो हमें सारी चीज़ पढ़ के देखनी पड़ती है। देखो, वृद्धि परिवर्तन को इंगित करती है, यस, वृद्धि से परिवर्तन का हमें पता चलता है। वृद्धि मात्रात्मक होती है, बिल्कुल सही है, और मूल्य इसका निरपेक्ष होता है, ये भी सही है। धनात्मक और ऋणात्मक हो सकती है, केवल धनात्मक होती है। तो ये ऐसा बिंदु है हमारा जो वृद्धि को परिभाषित नहीं करता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब कहता आरंभ में अनेक दशकों तक किस देश के विकास <clears throat> किस, किसी देश के विकास के स्तर को निम्नलिखित में से किसके द्वारा नापा जाता था? शुरू शुरू में शुरू शुरू में किसके आधार पर नापा जाता था? पैसों के आधार पर, यानी जो देश जितना धनी होगा उतना ही उसे विकसित माना जाता था, यानी आर्थिक वृद्धि के रूप में। तो पहला ही इसका आंसर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का महत्वपूर्ण पक्ष नहीं है? यानी विकास का महत्वपूर्ण पक्ष, यानी उससे विकास का कोई लेना देना नहीं है। तो इसका सीधा सीधा आंसर है यातायात साधनों की उपलब्धता। हालांकि ये भी है, लेकिन इस ऊपर वाले जो है ज़्यादा इनको पक्ष माना जाता है। जीवन में गुणवत्ता का आनंद, स्वतंत्रताओं का भोग होना चाहिए, अवसरों की उपलब्धता होनी चाहिए, उसी को अच्छा विकास माना गया है। यातायात के साधनों की उपलब्धता, इसका मानव विकास से कोई ज़्यादा संबंध नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु डॉक्टर महबूब उल हक द्वारा वर्णित मानव विकास की ओर इंगित करता है? इंगित का मतलब इशारा, ऐसा विकास जो लोगों के विकल्पों में वृद्धि, यही है, क्योंकि डॉक्टर महबूब उल हक ने विकल्पों में वृद्धि की ही बात करी थी, तो पहला ही इसका आंसर है। नेक्स्ट, निम्न में क्या मानव विकास का महत्वपूर्ण केंद्र बिंदु नहीं है? क्या नहीं है? विलासपूर्ण जीवन की पहुंच, यानी हमें आनंदमय जीवन जीने की पहुंच जो है उसे मानव विकास नहीं माना जाता। मानव विकास में क्या है? संसाधनों तक पहुंच होनी चाहिए, शिक्षा तक पहुंच, स्वास्थ्य, इसको हम मानव विकास मानते हैं। ये नहीं कि आपको मज़े और अय्यासी की ज़िंदगी जीने को वो मानव विकास कहें, तो ये हमारा केंद्र बिंदु नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखो, समता, समता का मतलब प्रत्येक व्यक्ति को समान अवसर मिले, ये सही है। सतत पोषणीयता, प्रत्येक पीढ़ी को समान अवसर मिले।
स-, नीचे स-, उत्पादकता भविष्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए संसाधनों का प्रयोग, उत्पादकता से इसका कोई संभव खा-, संबंध खास नहीं है। ठीक है, तो यही हमारा आंसर है इसका। बाकी सशक्तिकरण अपने विकल्प चुनने के लिए शक्ति, ये तो होनी ही चाहिए। तो तीसरा वाला जो आंसर है वो सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट कहता एक अशिक्षित बच्चा डॉक्टर बनने का विकल्प नहीं चुन सकता, निम्न में से किसके कारण उसका विकल्प सीमित हो गया? शिक्षा के अभाव के कारण। ये हमारी बुक में सब में दे रखा है, आप उसे पढ़ोगे तो शिक्षा के अभाव के कारण उसका विकल्प सीमित हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास से संबंधित स्वास्थ्य सूचक चुना गया है? जन्म के समय जीवन प्रत्याशा यही है। अगर आप बुक पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। जन्म के समय जीवन प्रत्याशा यानी वो जीवन प्रत्याशा का मतलब उसकी आयु कितनी होने वाली है, कितना वो स्वस्थ रहने वाला है, वह जन्म के समय जीवन प्रत्याशा। निम्नलिखित में से कौन सा स्कोर मानव विकास के उच्च स्तर को प्रदर्शित करता है? देखो जो मानव विकास सूचकांक है यानी एच डी आई जो है हमारा, वो जीरो से एक के बीच में होता है। तो जो भी एक के नज़दीक होगा उसे उच्च स्तर हम कहते हैं। तो एक के निकट, जब स्कोर एक के निकट हमारा होता है। निम्न में से कौन सा मापदंड मानव विकास में कमी को मापने के लिए प्रयुक्त नहीं होता? कि मानव विकास में कमी, देखो भवन की अनुपलब्धता, किसी इंसान को भवन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, यह मानव विकास को कमी को नहीं मापा जाता। अगर किसी देश में लोगों के पास घर नहीं है, इसका मतलब उसमें मानव विकास सूचकांक में कमी, उससे कोई लेना देना इसका नहीं है। प्रति व्यक्ति आय कम होने के बाद भी निम्न में से भारत का कौन सा राज्य है जो मानव विकास क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, जिसकी प्रति व्यक्ति आय भी कम है, वो है हमारा केरल। बाकी जो राज्य दिखा रखे हैं उनकी प्रति व्यक्ति आय केरल से ज़्यादा है, ये फिर भी मानव विकास के क्षेत्र में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। अभी देखिए कहता निम्नलिखित बिंदुओं पर विचार करें और उनका मूल्यांकन करें। नीचे दिए गए विकल्पों में इसके लिए उचित विकल्प चुनिए। सबसे पहला, उच्च मानव विकास समूह में पचपन देश शामिल हैं, लगभग सही बात है, पचपन देश शामिल हैं। दूसरा कहता है लोगों और सुशासन में उच्चतर निवेश ने, लोगों में और सुशासन में उच्चतर अधिक निवेश यानी अधिक पैसा लगाया, इस वर्ग के देशों को अन्य देशों से अलग कर दिया। इन लोगों इन्होंने क्या करा, मानव विकास के लिए बेहतर कार्य करे और उसमें अच्छा खासा खर्च किया। तो अब देखो जो आंसर दे रखे हैं, क्या था, दोनों कथन सही हैं लेकिन कथन दो एक की उचित व्याख्या नहीं करता। दोनों कथन सही हैं, कथन दो एक की बिल्कुल सही व्याख्या करता है, सही बात है। उच्च विकास में पचपन देश हैं, सही बात है, पचपन या तिरपन है लगभग, वो पचपन इन्होंने लिख दिया। और लोगों और सुशासन में उच्चतर निवेश, इन जो ये जो देश है यहाँ पर सुशासन भी है, यहाँ पर अच्छा माहौल, अच्छा जीवन और उप, आ, आ, क्या नाम है उसे, क्या बोलते हैं, अवसरों की उपलब्धता लोगों को अच्छी मिली हुई है। विकल्प इनके सामने बहुत सारे हैं, उसके लिए सरकार काफ़ी कार्य करती है। इस कारण इन देशों को अलग कर दिया गया। तो यही हमारा आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से कारण कुछ देशों में मिलकर मानव विकास सूचकांक के लिए उत्तरदायी नहीं हैं? ठीक है, मानव विकास सूचकांक देखो राजनीतिक उपद्रव से तो पता चलता है, गृह युद्ध के रूप में सामाजिक अस्थिरता ये भी होता है, अकाल और बीमारियों से पता चलता है, विकास के बेहतर विकल्प, ये है आंसर। क्या निम्नलिखित कौन से कारक, ये जो कारक है ये मानव विकास सूचकांक के लिए उत्तरदायी नहीं है। निम्न में से विकास का अर्थ क्या है? विकास का अर्थ हम सीधे आपको आंसर बताते हैं, गुणात्मक परिवर्तन है यह, जिसका मूल्य सापेक्ष होता है। इसका गुणात्मक होता है और वृद्धि का क्या होता था, मात्रात्मक और निरपेक्ष, ठीक है, ये वो वाला अंतर है विकास का अर्थ। निम्नलिखित में से किस अर्थशास्त्री ने मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन किसने करा था? डॉक्टर महबूब उल हक ने किया था। डॉक्टर महबूब उल हक के अनुसार निम्न में से क्या सभी प्रकार के विकास का केंद्र बिंदु है? विकास, हम मानव विकास पढ़ रहे हैं तो मनुष्य का विकास, तो केंद्र बिंदु क्या है? मनुष्य ही है इसका। निम्नलिखित में से क्या विकास का आधारभूत उद्देश्य नहीं है? यानी विकास का मेन उद्देश्य ये नहीं है। ये कहता है ये जहाँ लोगों को कहीं भी घूमने की आवश्यकता हो, लोग मान लो कहीं भी घूम सकते हैं किसी देश में, इसका मतलब ये नहीं है कि वो देश विकसित है या उसमें मानव विकास अच्छा है, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी चीज़ें भी होनी चाहिए। बाकी आप ऊपर तीनों चीज़ पढ़ कर देख लेना, ये तीनों ज़्यादा ज़रूरी हैं बजाय कि चौथे से। निम्नलिखित में से कौन से कारक लोगों को अपने आधारभूत विकल्पों को तय करने की अक्षमता और अस्वतंत्रता के लिए उत्तरदायी हैं? देखो, उनकी ज्ञान प्राप्त करने की अक्षमता सही है, इस अगर ज्ञान प्राप्त करने में अक्षम है तो आधारभूत विकल्प को वो तय नहीं कर सकते। उनकी भौतिक निर्धनता ये भी सही है, सामाजिक भेदभाव तथा संस्थाओं की अक्षमता, यानी तीनों तीनों ही बातें इसमें सही हैं। इन तीनों के कारण हम अपने आधारभूत विकल्प तय नहीं कर पाते। लोगों को सशक्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु अति महत्वपूर्ण है? क्या है? लोगों को, किसको कर रहे हैं हम? लोगों को सशक्त कर रहे हैं, और लोगों को सशक्त करने के लिए सबसे मेन रोल किसका है? सरकार का। तो वही है, सुशासन एवं लोकोन्मुखी नीतियों की आवश्यकता है। सुशासन होना चाहिए, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा अगर शासन होगा, अच्छा शासन अगर सरकार देगी तो उससे लोग सशक्त बनते हैं।
नेक्स्ट कहता निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखो आय उपागम इसमें मानव विकास को आय के साथ, आयु के साथ नहीं, आय के साथ जोड़कर देखा जाता है, ये तो सही है। कल्याण उपागम मानव को लाभार्थी अथवा विकासात्मक गतिविधियों के रूप में देखा जाता है, ये भी सही है। आधारभूत आवश्यकता उपागम डॉक्टर महबूब उल हक द्वारा दिया गया नहीं, ये गलत है, ये डॉक्टर महबूब उल हक द्वारा नहीं दिया गया था, ये आईएलओ द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा, तो इसका आंसर ये वाला है, ये सुमेलित नहीं है। नीचे क्षमता उपागम ये अमर्त्य सेन ने दिया, ये सही है, ठीक है। तो जो तीसरा पॉइंट है डॉक्टर महबूब उल हक ने नहीं दिया, ये आईएलओ ने सुझाया था। निम्नलिखित में से कौन से सूचक ज्ञान तथा पहुंच, सूचक ज्ञान तथा पहुंच को, ज्ञान और पहुंच को दर्शाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, उचित विकल्प चुनिए। यानी चार दे रखे हैं, इन चार में से कौन कौन से होते हैं? प्रौढ़ साक्षरता दर और सकल नामांकन, हाँ यही यही दोनों थे। आप बुक पढ़ोगे तो प्रौढ़ साक्षरता दर और सकल नामांकन अनुपात की उसमें बात हो रही है, तो पहला और दूसरा, तो पहला और दूसरा किस में आ रहा है? ये आंसर, ठीक है, यानी डी इसका आंसर हो गया। संसाधनों तक पहुंच की माप में से किस प्रकार, माप जिसकी माप होती है संसाधनों तक पहुंच की, वो किस प्रकार होती है? क्रय शक्ति से। क्रय शक्ति मतलब आपके पास सैलरी ज़्यादा है, आपके पास पैसा ज़्यादा है, तो आप किसी भी संसाधन तक आसानी से पहुंच सकते हो। निम्नलिखित में से किस देश का क्रम मानव विकास सूचकांक के अनुसार निम्न है, कम है? इन सभी देशों में तो भारत का ही कम है, श्रीलंका का भी भारत से ज़्यादा है। निम्नलिखित में से कौन सा देश मानव विकास सूचकांक में उच्च स्तर पर है? अगर नॉर्वे कहीं दिख गया तो नॉर्वे का तो सबसे उच्च है पूरे विश्व में। नॉर्वे का जो एचडीआई है, मानव विकास सूचकांक है, वो सबसे ज़्यादा है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता उन देशों से संबंधित नहीं है जहां पर मानव विकास सूचकांक का स्तर उच्च पाया जाता है? क्या है? उच्च स्तर पाया जाता है। कहता है ये, इसमें देखो सीधा हम आपको बताते हैं, कहता है इन देशों में पूंजी की कमी पाई जाती है, ऐसा ये गलत है। जो हमारे उच्च मानव विकास सूचकांक वाले देश हैं उनमें पूंजी की कमी तो होती ही नहीं है, क्योंकि वो सभी विकसित देश हैं। तो यही चीज़ इनकी गलत है, बाकी हमारा तीनों सही है। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सर्वोत्तम वर्णन करता है? ठीक है, क्या है जो विकास का क्या करता है सर्वोत्तम वर्णन? तो क्या कहता है? गुण में धनात्मक परिवर्तन, ये ये है गुण में धनात्मक परिवर्तन, बाकी किसी से विकास का सर्वोत्तम वर्णन नहीं करता। डॉक्टर महबूब उल हक ने मानव विकास सूचकांक कौन से वर्ष में निर्मित किया था? 1990 में किया था। प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने विकास को मुख्यतः किस रूप में देखा था? उन्होंने स्वतंत्रता में वृद्धि के रूप में देखा था, यानी लोगों की जो स्वतंत्रता है किसी भी विकल्प को चुनने की, उसमें वृद्धि होनी चाहिए। और विकल्प के बारे में किसने देखा था? वो डॉक्टर महबूब उल हक ने देखा था। निम्न में से कौन सा मानव विकास का उपागम नहीं है? यही पहला, आयु उपागम नहीं होता है, आय उपागम होता है। ठीक है, बाकी सारे सही हैं हमारे। मानव विकास के कुल कितने स्तंभ हैं? कितने स्तंभ हैं जी? चार स्तंभ थे। ठीक है, समता, सतत पोषणीयता, उत्पादकता, ये हमारे, और सशक्तिकरण, चार थे हमारे पास। निम्न में से मानव विकास का स्तंभ कौन सा नहीं है? समता, सतत पोषणीयता, उत्पादकता और असशक्तिकरण। असशक्तिकरण नहीं होता, सशक्तिकरण होता है। तो ये हमारा मानव विकास का स्तंभ नहीं है। मानव विकास का सबसे पुराना उपागम, ये उत्पादन नहीं है, ये उपागम, सबसे पुराना उपागम कौन सा है? तो कौन सा है जी? आय उपागम। सबसे पुराना उपागम जो है वो आय उपागम, आय के अनुसार ही पहले नापा जाता था मानव विकास। नेक्स्ट है, किस उपागम को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने प्रस्तावित किया था? आधारभूत आवश्यकता उपागम, आईएलओ, ये आईएलओ द्वारा प्रस्तावित किया गया था। किस उपागम का संबंध प्रोफेसर प्रोफेसर अमर्त्य सेन से है? क्षमता उपागम, चौथा वाला जो है। निम्न में से किस उपागम ने मानव को लाभार्थी अथवा विकासात्मक गतिविधियों के लक्ष्य के रूप में देखा था? कल्याण उपागम में देखा जाता है। अगर ये आप उपागम आपने सब पढ़ रखे हैं तो इन सब के क्वेश्चन के आंसर आप बड़े आसानी से कर सकते हो। विश्व में किस देश में सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता को पूरे वर्ल्ड में, यानी यहाँ मानव विकास सूचकांक नहीं चलता, यहाँ क्या क्या चलता है? सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता को देश की प्रगति का आधिकारिक माप घोषित किया है। किसने करा है? भूटान ने। भूटान अकेला देश है ऐसा पूरे वर्ल्ड में। मानव विकास प्रतिवेदन, एक मानव विकास प्रतिवेदन है जिसको छापा जाता है। 2006 के अनुसार मानव विकास सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान था? अनुसार भारत मानव विकास सूचकांक में कौन से स्थान पर था? कौन से पर था अभी? ये 126 था। ये आपकी बुक में एक फ़ोटो दे रखी है अखबार की, उसमें आप देख सकते हो, वहाँ से एक क्वेश्चन बना है। नेक्स्ट है 2018 में, अब ये जो मानव विकास सूचकांक 2006 में जो 126वें था, वो कह रहा है 2018 में कौन से स्थान पर आ गया? 2018 में वो 130 पर, यानी और बढ़ गया और घटिया स्कोर हो गया भारत का। अति उच्च मानव विकास सूचकांक वाले देशों का स्कोर क्या होता है? ये सबसे ज़्यादा वाला, ठीक है। निम्न मानव विकास सूचकांक जो निम्न होते हैं, निम्न में ये सबसे नीचे वाला आ जाएगा, ठीक है।
अब मध्यम मानव विकास सूचकांक, मध्यम कौन सा हो गया? मध्यम ये होता है, ठीक है। सबसे पहले उच्च, अति उच्च, फिर उच्च। अब अब जो है हमारे पास उच्च का पूछा जा रहा होगा। देखो अब उच्च का है तो उच्च का ये वाला आ जाएगा पॉइंट सेवन जीरो वन से पॉइंट सेवन नाइन नाइन के बीच। ये एक टेबल दी हुई है, उस टेबल से क्वेश्चन बन रहे हैं। उच्च मानव विकास सूचकांक वाले देशों की संख्या कितनी है? तिरपन। उच्च वाले जो हैं वो तिरपन हैं। निम्न वाले कितने हैं? निम्न वाले अड़तीस हैं हमारे पास। अति उच्च वाले फिफ्टी नाइन हैं और मध्यम वाले थर्टी नाइन हैं, ठीक है। ये संख्या याद रखना। आगे कहता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी मानव विकास प्रतिवेदन का किस वर्ष से, जो 2006 में भारत एक सौ छब्बीसवें पर था, 2018 में एक सौ तीसवें पर था, ये जो मानव विकास प्रतिवेदन है ये कब से छापना शुरू करा यूएनडीपी ने? ये 1990 से छापना शुरू करा था, जब डॉक्टर महबूब हक ने इसका प्रतिपादन किया था। मानव विकास सूचकांक में सूचकांक निम्न में से किसके आधार देशों का क्रम तैयार नहीं करता? किसके आधार पर? देश के आकार। आकार से उसे कोई मतलब नहीं है कि कोई देश कितना बड़ा है कितना छोटा, उससे कोई मतलब नहीं है। तो मानव विकास सूचकांक इस पर निर्भर नहीं है। अब ये लास्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास सूचकांक स्वास्थ्य, शिक्षा और संसाधनों तक पहुंच, ये तीन इसके आयाम होते हैं और प्रत्येक आयाम को कितनी भारिता दी गई है? एक बटे तीन, प्रत्येक को बराबर भारिता दी गई है। तो ये हमारे इस चैप्टर के लगभग संभावित MCQ कंप्लीट होते हैं। इसके अलावा भी अगर आप इस चैप्टर में से कुछ MCQ ढूंढ सकते हैं तो उन्हें ढूंढ कर अपनी कॉपी में लिखिए। तो ये वाले चैप्टर के MCQ हमारी तरफ से यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपके काफ़ी काम आएंगे और वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।